हेलो गाइस, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। और दोस्तों, आपने थंबनेल के अंदर देख ही लिया होगा कि आज के इस video के अंदर हम किसके बारे में बात करने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, आज हम उसी के बारे में बात करने वाले हैं जिसके बारे में हम पिछले कई दिनों से बात कर रहे हैं। और दोस्तों, हम आगे बात करते रहेंगे जब तक हमें इसके बारे में कोई फैसला नहीं मिलेगा। तो चलिए दोस्तों, आज के इस video की शुरुआत करते हैं। साथ ही दोस्तों, video शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दिए, साथ ही बेल आइकन नोटिफिकेशन दबाकर उसको ऑल पर सिलेक्ट कर लीजिए ताकि जो भी नई अपडेट आए आप सबसे पहले देख सकें। चलिए गाइज, आज के इस video की शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों, सरकार ये अब हमारी बात मानने को तैयार नहीं है अभी तक कि जो परीक्षा है वो ऑनलाइन करवाई जाए नौवीं और ग्यारहवीं की। और दोस्तों, राजस्थान के अंदर तो परीक्षा की अब जो डेट भी है वो आने वाली है, लेकिन तो गाइस अब जो सरकार है ये हमारी बात नहीं मान रही है कि हम परीक्षा कक्षा नौ और ग्यारह की ऑनलाइन करवाएंगे और छात्र चाहते हैं कि हम ऑनलाइन परीक्षा चाहते हैं। तो दोस्तों, आप मेरा इसके अंदर साथ दीजिए और हम इसको मिलकर इसको सरकार तक इस हमारी आवाज़ को पहुंचाएंगे। तो इसको कैसे करना है सब कुछ आपको इस video के अंदर पूरा बताऊंगा, तो आप video को एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो दोस्तों, नौवीं और ग्यारहवीं वालों छात्र ग्यारहवीं वाले जो छात्र है उनकी ये डिमांड है कि हमारी परीक्षा वो ऑनलाइन हो, यानी ऑफलाइन परीक्षा न हो। क्योंकि दोस्तों वो कहते हैं कि हमारी क्लासेज ऑनलाइन हुई है तो परीक्षा ऑनलाइन कीजिए, हमारी ऑनलाइन क्लासेज में कोई समस्या नहीं है तो ये ऑनलाइन परीक्षा में कोई समस्या नहीं आने वाली है। तो इसको लेकर दोस्तों हम बीच में डटे हुए हैं। दोस्तों, बहुत दिनों से मैं वीडियोस बना रहा हूँ, वो भी नौवीं और ग्यारहवीं के लिए। आप मेरे लेटेस्ट वीडियो चेक कर सकते हैं, ओनली फॉर नौवीं और ग्यारहवीं के बच्चों के लिए बना रहा हूँ। तो दोस्तों, आप इस video को देख लीजिए एंड तक। दोस्तों, आप मेरे साथ इस video को सभी के साथ शेयर कीजिए। इस चीज़ को हम न्यूज़ को, यानी दोस्तों ये जो न्यूज़ है, इस न्यूज़ को जब हम ट्रेंडिंग में पहुंचा देंगे तब दोस्तों ये हमारी बात बात है वो शिक्षा मंत्री तक ज़रूर जाएगी। तो दोस्तों, इसको कैसे करना है, दोस्तों मैं आपको एक tweet देता हूँ। और दोस्तों, आपने बहुत सारे देखे होंगे tweet, तो उन tweet को आपको बोला होगा रीट्वीट का। तो दोस्तों, जो भी आपको बोलते हैं कि tweet करने से कुछ नहीं होगा, तो दोस्तों tweet करने से ही हो, हो सकता है सब कुछ। क्योंकि दोस्तों tweet ट्विटर से तो बहुत बहुत बड़ी बड़ी चीज़ें दोस्तों जुड़ी हुई होती है। तो आप दोस्तों, मैं आपको एक मेरे ट्विटर का लिंक देता हूँ, वहाँ से दोस्तों आप मेरे उस लिंक पे जाइए और मैंने tweet कर रखा है खुद ने, आप उस tweet को रीट्वीट कीजिए, इतना रीट्वीट कीजिए कि ये चीज़ हमारी ट्रेंडिंग में चली जाए और शिक्षा मंत्री को हमारी इस बात पर फैसला लेना चाहिए। और दोस्तों, नौवीं और ग्यारहवीं के छात्र वो हिम्मत रखिए, उनके लिए जो भी अपडेट आती है हम आपको पूरी एकदम सटीक जानकारी देते हैं। तो दोस्तों, आप हमारे साथ बने रहिएगा एंड तक। और दोस्तों, यहाँ पर जो है वो नौवीं और ग्यारहवीं के छात्र ज़्यादा चिंता नहीं करें, उनकी परीक्षाएँ वो ऑनलाइन हो लेनी ही पड़ेगी सरकार को। यदि सरकार ऑनलाइन नहीं लेती है तो जैसे प्री बोर्ड परीक्षाएँ ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों माध्यम में है, और उनके बच्चों के जो पेरेंट्स हैं वही तय करेंगे कि हम हमारे बच्चों को किस मोड में परीक्षा दिलवाना चाहते हैं।
तो दोस्तों ऐसा क्या आपके लिए भी कर सकती है? या दोस्तों आपके लिए भी ये दोनों बोर्ड अप्लाई कर दी जाए और जो बच्चा ऑनलाइन चाहे वो ऑनलाइन मिल जाए और जो ऑफलाइन चाहे, यानी दोस्तों जिस बच्चे के पेरेंट्स ऑफलाइन परीक्षा करवानी चाहे वो ऑफलाइन करवा सकता है। तो दोस्तों हो सकता है सरकार ऐसा भी कर दे और ज़्यादा बच्चों की मांग रही तो परीक्षा ऑनलाइन भी कर दे। लेकिन दोस्तों संभावना यही है कि ऑनलाइन और ऑफलाइन प्री बोर्ड परीक्षाओं की तरह ही होने वाली है। और दोस्तों सरकार पता नहीं इस बार क्या कर रही है, पहले सिलेबस के अंदर राहत देती है, फिर कह देती है कि यदि प्री बोर्ड में पास नहीं होते हो तो एडमिट कार्ड नहीं मिलेगा। तो अब एडमिट कार्ड नहीं मिलेगा यानी दोस्तों प्रवेश पत्र नहीं मिलेगा तो हम परीक्षा के अंदर बैठेंगे कैसे, और फिर सिलेबस कम करने का फ़ायदा क्या हुआ। तो क्या अगले वीडियो मिलता हूँ, रीट्वीट जरूर कीजिए। Thanks for watching दोस्तों।